ये ना कचौरी है, ना समोसा है, ना तेल में तला है और बहुत हेल्दी, बहुत टेस्टी है। पर समोसा और कचौरी का स्वाद ज़रूर देगा आपको। मतलब आप अगर डाइटिंग भी कर रहे हैं ना तो एक दो आराम से खा सकते हैं, ऐसी रेसिपी है ये। तो मैंने यहाँ पर आलू वाली बाटी बनाई है एकदम परफेक्ट तरीके से, जिसे कि हर कोई खा सकता है, हर एज का खा सकता है, बच्चे भी, बूढ़े भी, कोई भी खा सकता है। तो यहाँ पर मैंने पैन रख दिया है और डाला है सरसों का तेल, थोड़े से सरसों के दाने और जीरा, एक से दो हरी मिर्ची कटे हुए और डालना है आपको करी पत्ता। तो करी पत्ता ज़रूर डालिएगा, अच्छा टेस्ट आता है। अब हमें डालना है चार से पाँच बड़े साइज़ के उबले हुए आलू। आलू को अच्छे से पोटैटो मैशर से मैश कर दीजिएगा। पहले से मैश कर दीजिए या मैशर हो तो पैन में ही मैश कर दीजिए, इजी हो जाता है। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर घिसा हुआ गाजर, हल्दी, धनिया पाउडर और chat masala, कश्मीरी लाल मिर्च और उसके साथ साथ थोड़ा सा मैंने यहाँ पर Sambhar masala डाला है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स और मैश करते हुए थोड़ा सा नमक मिक्स कर दीजिए। नमक थोड़ा लास्ट में डालेंगे तो ठीक रहेगा। अच्छे से आलू ड्राई होगी उसके बाद ही आपको नमक मिक्स करना है। तो नमक भी मिक्स करके रख दीजिए इस पैन को साइड में और चढ़ाइए दूसरा पैन, उसमें भी थोड़ा सा तेल डालिए। तेल डालने के बाद इसमें ऐड करना है थोड़ी सी मूंगफली। मूंगफली जो है ऑप्शनल है, आप डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते, पर डालने पे बहुत अच्छा टेस्टी बनकर तैयार होता है आलू। अब यहाँ पर थोड़ा सा हींग का तड़का देंगे तो हम मूंगफली और हींग का तड़का देने वाले हैं अपने मसाला आलू को। बस मूंगफली अच्छे से कुरकुरी हो जाए तो यहाँ पर डाल देना है आपको वही मसाला आलू। और अब फिर से एक बार इसको मिक्स करना है और फिर से एक नया सा तड़का इसके साथ ऐड करना है। ऐसे अगर आप आलू बनाएंगे ना तो समोसा और कचौरी खाना भूल जाएंगे। इस तरीके से बहुत अच्छा और टेस्टी सिर्फ इतने ही मेज़रमेंट्स के साथ बहुत अच्छी आलू बनकर तैयार होती है। मिक्सचर को रख दीजिए नीचे और ठंडा होने के बाद यूज़ करेंगे। अब हम यहाँ पर लेंगे आटा। तो आटा आप अपने हिसाब से लीजिए जितना आपको नीड हो। मैंने यहाँ पर दो cup आटा का यूज़ किया है और दो छोटी चम्मच मैंने यहाँ पर अजवाइन डाली है। अजवाइन बहुत अच्छा टेस्ट देगा। एक चम्मच नमक डाला है मैंने यहाँ पर। तो नमक क्या करता है, कोटिंग में भी थोड़ी सी नमक रहेगा तो कोटिंग भी बहुत अच्छी लगेगी। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा baking soda, मतलब एक चौथाई चम्मच इतना ही डालना है baking soda, दो चम्मच घी डालना है आपको बड़े चम्मच भर के। तो इस तरीके से ये चम्मच मैंने यूज़ किया है जो मैं आपको दिखा दे रही हूँ कितना मेज़रमेंट लेना है, किस हिसाब से लेना है, क्योंकि थोड़ा सा भी कुछ ऊपर नीचे होता है हमारी चीज़ें बिगड़ जाती हैं, अच्छी नहीं बन पाती हैं। तो यहाँ पर एकदम एक्यूरेट मेज़रमेंट से आप आटा लगाएंगे एकदम खस्ता, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा अगर आप इस तरीके से आटा लगाते हैं तो। तो इस तरीके से थोड़ा सा आटा और घी सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है हाथ से मसलते हुए। आप इस तरीके से दोनों हाथों का यूज़ करेंगे तो आसानी होगी। इस तरीके से ही बचपन से हम लोगों ने ऐसे सीखा है, मोयन का आटा दोनों हाथ से ऐसे मसलते हुए बनाया जाता है। फिर जब मुट्ठी का शेप आने लगे उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर अच्छे से हार्ड आटा आपको तैयार कर लेना है। हार्ड ही बनाना है, मुलायम बनाएंगे तो बहुत देर में पकेगा, बहुत टाइम लगता है। आ, अगर हार्ड आटा होता है बहुत जल्दी से कुक हो जाता है। तो थोड़ी देर आटा को रख दीजिए सेट होने के लिए। उसके बाद इसके बहुत छोटे छोटे से पेड़े बनाकर तैयार करने हैं। तो जितनी पूड़ी का पेड़ा लिया जाता है उतना ही लीजिए या उससे थोड़ा सा कम लीजिए, क्योंकि कोटिंग इसमें बहुत अच्छी नहीं लगती। तो आटा आपको थोड़ा ही उठाना है और पतली परत इसकी बनाकर तैयार करनी है, मोटी परत इसमें अच्छी नहीं लगती है। तो इस तरीके से पतली पतली लेयर आप इसका गोल हाथ से या चकला बेलन की मदद से भी आप बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर हाथ से इस तरीके से घुमाते हुए बना बना दिया है। अब ऐसा है कि इतना ड्राई मिक्सचर हमने कर लिया है कि आप कितना भी इसमें फिल करिए वो आसानी से फिल हो जाएगा और आटा एकदम हार्ड है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मसाला है उसे नीचे ढकेलना है और आटे की कोटिंग को ऊपर की तरफ खींचना है। बस इस तरीके से इसी प्रोसेस, इसी मेथड का यूज़ करते हुए फटाफट से बाटी गोल गोल बनाकर तैयार कर लीजिए। इस तरीके से देखिए, एक बार फिर से मैंने आपको एक और एग्ज़ाम्पल के लिए मैंने यहाँ पर एक और बनाकर दिखाया कि इस तरीके से आप फिर से इसे गोल गोल बनाकर तैयार कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है बनाने में। बस आप पे पैन चढ़ाना है और सारे सेक्शंस को घी से कोट कर देना है। घी थोड़े थोड़े, उसमें आधी आधी चम्मच थोड़े थोड़े घी हो, बस एक से दो चम्मच ही यूज़ होता है, ज़्यादा मतलब ऑयल ये आ, सोखता नहीं है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, फिर से सारे बाटी में अच्छे से आपको घी का ग्रीसिंग ऊपर से ही कर देना है, क्योंकि अब हम सेक्शंस को फिर से ग्रीस नहीं कर सकते, तो हमें बाटी को ही बार बार से ग्रीस करना पड़ेगा घी से। आप चाहें तो ड्राई भी बना सकते हैं, अगर आप घी नहीं खाना चाहते या फिर आप ऑयल नहीं खाना चाहते हैं तो आप ड्राई भी बना सकती हैं। एज it is भी बहुत अच्छी बनकर तैयार होगी, क्रिस्पी कुरकुरी एकदम, और कोई प्रॉब्लम नहीं होगी बनाने में। तो बाटी एकदम बनकर तैयार है। इस तरीके से देखिए, अगर किधर भी रह जाता है तो थोड़ा थोड़ा घुमाते हुए इसको फिर से अलट पलट दीजिए, खूब अच्छे से बनकर तैयार होती है। तो मैंने यहाँ पर बढ़िया सी समोसा कचौरी फेल कर देने वाली आलू स्टफिंग की बाटी बनाकर तैयार की है। थोड़ी सी हम मिर्चियाँ भी तल कर यूज़ करें तो मिर्ची जब तलें उस पर थोड़ा सा chat masala, लाल मिर्च और थोड़ा सा नमक डालें, बहुत ही अच्छी तली हुई मिर्चियाँ बनकर तैयार होती हैं। यहाँ पर मैंने यूज़ किया है ये लाल वाली चटनी, ये टमाटर की चटनी, इसकी रेसिपी भी मैं अपने वीडियो में डाल दूँगी, बहुत अच्छी चटनी बनकर तैयार होती है। तो इस तरीके से अगर आप बनाकर मसाला आलू बाटी बनाकर खाते हैं तो आप समोसा और कचौरी खाना भूल जाएँगे, बाहर की चीज़ें भूल जाएँगे, क्योंकि क्योंकि इसी ऑयल फ्री मतलब बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डाला मैंने तो इसी मसाला आलू बाटी से आपको समोसे और कचौरी और जो वो क्रेविंग होती है ना कि हम कुछ शाम को कुछ टेस्टी सा चटपटा सा खाएँ तो वो क्रेविंग ये बिल्कुल एकदम खाने के बाद आपकी ख़त्म सी हो जाएगी और आप रोज़ इसे बनाकर खाएँगे। इतनी अच्छी ये डिश बनकर तैयार हुई होती है। तब तक के लिए बाय बाय।